नमश्कार दोस्तों इस वीडियो में हम देखेंगे कि कैसे हम Alexa जो कि Amazon Echo का Voice Assistant है कुछ अला सकते है हमारे Raspberry Pi Board में अगर आपको नहीं पता कि Amazon Echo क्या है तो सुनिए Amazon Echo एक Smart Speaker है जिससे आप गाने सुन सकते हैं कुछ सवाल वगरा पूछ सकते हैं करा सकते हैं अप्लाइंस को कंट्रोल करा सकते हैं ट्राफिक या मौसम की जानकारी जान सकते हैं या तो सिब इससे आप बाते कर सकते हैं जैसे कि हम उसने Avian Client से दो और भी प्रोजेक्ट करे हैं जिसका नाम है Call Alexa और Alexa in the browser आप इसकी वेब साइट पर जाकर इसके प्रोजेक्स के बारे में जान सकते हैं तो आईए आज का टास्क शुरू करते हैं Raspberry Pi Echo बनाने के लिए सबसे पहले आपको एक Raspberry Pi चाहिए होगा मैंने Raspberry Pi 3 यूज किया है जिसमें रैस्बियन जैसी लाइट OS चल रहा है आप इस OS को यहां से डाउनलोड कर सकते हैं उसके बाद एक speaker एक aux cable एक USB माइक अगर आपके बास USB माइक नहीं है तो आप खुद का एक headphone का माइक यूज कर सकते हैं USB sound card के साथ जैसे कि मैंने किया है और एक push button क्योंकि Alexa Raspberry Pi में wake up command से नहीं चलता तो हमें एक button की जूरुत पड़ेगी उसके बाद हमें हमारा board AVS में register करना होगा तो उसके लिए हम developer.amazon.com website पर जाएंगे वहां sign in करेंगे अगर account है तो बना नया account बनाएंगे उसके बाद हम apps and services के अंदर Alexa में जाएंगे वहां Alexa voice services पर क्लिक करेंगे उसके बाद register a product type में device select करेंगे क्योंकि हमें एक device register करना है मैंने already कर चुका हूँ तो सिर्फ मैं इसे edit करके आपको दिखाऊँगा फिर आप device type ID और display name में एक नाम लिखेंगे कोई भी नाम लिख सकते हैं फिर next पर क्लिक करेंगे तो हमें security profile दिखेगी यह सारी चीज़े हमें raspberry pi में EVS client इंस्टॉल करते वक्त चाहिए होगी तो अभी इसे ऐसे ही छोड़ देते हैं अब web setting पर क्लिक करेंगे फिर इसे edit करेंगे यहां हमें हमारा local host और raspberry pi का IP address लिखना होगा और नीचे written urls में हमें response के लिए address लिखना होगा उसके लिए slash code दोनों address के पीसे लगा देंगे यह step में हम लोग सिफ अपने raspberry pi का IP address register कर रहे हैं ताकि हमारा board Amazon के service को use कर सगे उसके बाद next पर click करेंगे वहां categories में other select करेंगे फिर description में आप एक छोटा सा description लिख दीजेगा वैसे भी इसका कोई use नहीं है फिर timeline में longer than four month select करेंगे और number of devices में one लिख लेंगे फिर next पर click करे अब भी हमें Amazon music पर कोई interest नहीं है तो no select करेंगे और save कर देंगे इस तरह आप अपना device register कर सकते हैं तो अगला step है on raspberry pi सो हम एक ssh connection establish करेंगे putty के जरीए उसके बाद हम rpi में login करेंगे अब सबसे पहले हमें इसमें git install करना होगा git install करने के बाद इसमें Alexa py को clone करेंगे फिर हम Alexa py के अंदर जाएंगे यह सब clear कर देते हैं अब हम setup.sh file को run करेंगे कुछ देर बाद यह हमसे input मांगेगा सो आप इस तरह copy paste करके इस सारे inputs दे सकते हैं उसके बाद हम एक link को request करेंगे अपने browser से वहां अपने amazon account पे sign in करेंगे यह link में हमें हमारा बोड का ip address colon 5000 लिखना है login होने के बाद आपको एक refresh token मिलेगा जो कि आपके crats.py file में भी आ जाएगा जैसे के आप देख सकते है crats.py file के अंदर last में refresh token आ गया है crats.py file का format कुछ इस तरह से होना चाहिए उसके बाद control x करके हम main script को run करेंगे run करने के बाद यह internet connection check करेगा अगर connection establish हो रहा है तो यह hello response देगा अब आपको कुछ इस तरह से connections करने होंगे अब आईए AlexaPi से कुछ सवाल पुछते है हुड़ है तो लिए रनिदिप्रीप अगी hello okay so it has started the Alexa was service or Alexa is connected to the internet I will ask some of the questions what is your name my name is Alexa nice I had responded who is the prime minister of India India's prime minister is Narendra Modi okay so ask another question how far is moon from the earth the moon's distance is 239,000 miles 384,000 kilometers okay so last question what should I ask okay who invented you I was invented by Amazon nice so this is perfectly working if you want to know how this project works on my website techiesms.com where you can find this and many other projects that you can find out thank you